हेलो एवरीवन, आज हम आपके लिए बहुत ही टेस्टी बटर बाइट बिस्किट की recipe लेके आए हैं, जिसको हम हैल्दी तरीके से बनाएँगे, वो भी आटे से, और बहुत ही टेस्टी बनेंगे। घर के ही सामान से बनाएँगे, आपको मार्केट से कोई सामान नहीं लेना, ना हम इसमें ओवन का यूज़ करेंगे, ना ही कुकर कढ़ाई का करेंगे। आज हम इसको फ्राई पैन में बना के आपके साथ शेयर करेंगे recipe को। बहुत ही टेस्टी है, तो शुरू करते हैं। आधा कप लिया है मैंने देसी खांड, आपके इसकी जगह चीनी भी ले सकते हैं। उसी कप से एक कप लिया है बटर और एक कप लेंगे गेहूं का आटा। जितना आटा है उसका हाफ बटर लिया है और उससे थोड़ा सा कम मैंने देसी खांड लिया है। वन फोर्थ चम्मच लिया बेकिंग पाउडर और वन एक पिंच लिया है नमक। थोड़ा सा लिया वनीला एसेंस फ्लेवर के लिए। अगर आप वनीला नहीं डाल सक डालना चाहते तो इलायची पाउडर डाल लें। दो से तीन ड्रॉप येलो फूड कलर डाल के अच्छे से इसको हम कर लेंगे मिक्स। इसका बनाना है अब हमें डो। अब हाथ से बना रहे हैं, आप हाथ से भी कर सकते हैं सारा काम। ना तो बहुत टाइट बनाना है डो को और ना ही बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनाना है। आपको इस तरह बस हाथ से इसको इकट्ठा करना, गूंदना बिल्कुल भी नहीं है। कहीं आप इसको रोटी के आटे की तरह गूंदें फिर इसका टेक्सचर अच्छा नहीं आएगा। अगर आपका थोड़ा सा सॉफ्ट बन गया तो उसको फ्रिज में रख दें और अगर टाइट है तो थोड़ा सा बटर मिला के दोबारा से मिक्स कर लें। पानी और दूध का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना आपको इसका डो बनाने के लिए। इस तरह मैं छोटे छोटे पेड़े बना लेती हूँ, जैसे भी साइज़ के आपको चाहिए, पर बटर बाइट गोल ही होता है तो मैं ये आपको गोल शेप के ही बना के दिखा रही हूँ। शेप जो मर्ज़ी बनाओ, टेस्ट बिल्कुल मार्केट से अच्छा लगेगा आपको, एक बार ज़रूर बनाना। इस तरह मैंने इसको हाथ से फैला दिया। मोटाई देख लें इसकी, ना तो इसे ज़्यादा मोटा रखें ना इसे पतला। ये मैंने एक छोटी कटोरी से इसको इस तरह से डिज़ाइन दे दिया है। अगर आपको और कोई डिज़ाइन बनाना तो वो बना लें, अगर ऐसी कटोरी नहीं है तो बोतल के ढक्कन से भी आप ये सब कर सकते हैं। अब इसको मैं थोड़ा सा काजू के टुकड़े से गार्निश करूँगी। बटर बाइट है तो काजू ही चलता है बटर बाइट पे, टेस्ट भी इसके साथ बहुत ही बढ़िया लगता है, मज़ेदार। इस तरह से थोड़ा सा प्रेस कर दें, बिल्कुल ज़्यादा मेहनत नहीं है, सबसे सिंपल recipe आपके लिए मैं लेके आई हूँ। अगर आप मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें और एक बार बना के कमेंट ज़रूर मेरे साथ शेयर करें, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। इतनी मेहनत लगती है वीडियो बनाने के लिए तो एक लाइक तो बनता है। जिन्होंने सब्सक्राइब कर रखा है उनका धन्यवाद, जिन्होंने नहीं करा करने में कोई दिक्कत नहीं है भाई, फ्री में होता है, कोई पैसे नहीं लगते हैं। तो सपोर्ट करें चैनल को प्लीज़। इसी तरह की बढ़िया recipe देखने के लिए सब्सक्राइब कर लें। अब ये मैंने फ्राई पैन वाले तो तैयार कर दिए, प्लेट बटर पेपर लगा के ऊपर से रख दिए हैं। अब ये एग ट्रे ले लिए, इसमें बहुत ही जल्दी फटाफट से आपके बन जाएंगे सारे बिस्किट एक साइज़ के और बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। तो इस तरह से एग ट्रे का यूज़ ज़रूर करके देखें एक बार, कितना जल्दी काम होता है।
इसमें अच्छे से प्रेस कर दें, फटाफट हो जाता है। हाथ से तो लग, करने में थोड़ा सा टाइम लगता है, पर इसमें एक साथ छः पीस बन के तैयार हो जाएंगे आपके। प्रेस इसलिए कर ले ताकि नीचे से इनको अच्छी सी शेप मिल जाए और ऊपर से भी लेवल आपको बिल्कुल बराबर मिल जाए। थोड़ा हाथ से ठीक कर ले, ऊपर से लगा दिए काजू और पिस्ता। आपको जो पसंद है वो ड्राई फ्रूट लगा ले, जो भी आपके पास अवेलेबल हो, ज़रूरी नहीं है आप इसमें काजू पिस्ता ही लगाएं। recipe बिल्कुल परफेक्ट है, ज़रा सा भी आपकी recipe ख़राब नहीं होएगी। एक बार ज़रूर ट्राई करके देखें, बहुत ही बढ़िया बने थे। बार बार बोल रही हूँ, आपको लग रहा होगा, पर प्लीज़ बना के देखिए, तभी पता चलेगा ना कैसी बनी है। ये मैंने तैयार कर लिए हैं, जो मैंने माइक्रोवेव में करूँगी 180 डिग्री पे 10 से 15 मिनट में रेडी हो जाते हैं मेरे माइक्रोवेव में। अब ये इनको रख देते फ्राई पैन में, कोई नमक नहीं डाला, बस एक स्टैंड ज़रूर रखना है। स्टैंड ना हो तो एक छोटी कटोरी भी उल्टे करके रख सकते हैं। अब इसको अच्छे से कवर कर दे कि इसकी हवा लीक ना हो। और सिम गैस पे आपने इसको 25 से 30 मिनट तक आपको बेक करने में लगेंगे इसको। तो ये देखिए 25 मिनट के बाद ये अच्छे से बेक हो गया। अगर आपको और डार्क कलर चाहिए तो 5 मिनट और दे दे और गैस का फ्लेम बिल्कुल सिम रखें। ये बहुत अच्छे से बेक हो गए हैं। नीचे से भी देखिए इनका अभी ये थोड़े गर्म हैं और सॉफ्ट भी ज़्यादा होते हैं। तो हम इसको गर्म कढ़ाई में भी रखेंगे ना तो थोड़ा सा कलर चेंज और हो जाएगा ठंडा होने के बाद। अगर फिर भी आपको डार्क चाहिए तो 2-3 मिनट के बाद फिर निकालें। बहुत ही बढ़िया बने हैं। ये माइक्रोवेव वाले भी तैयार हो गए हैं 10 मिनट में। नीचे से कलर इनका थोड़ा सा डार्क आया, बहुत ही प्यारा सा कलर आया है। अब मैं इसको निकाल लेती हूँ प्लेट में। देखिए अब थोड़ा सा कलर डार्क हो गया और बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। आपको कैसी लगी ज़रूर कमेंट करें। अपने घर में बना के गर्मा गर्म चाय का मज़ा लें, बहुत ही टेस्टी लगेंगे। मिलते हैं अगली बढ़िया सी recipe में, जब तक के लिए बाय।